हेलो गाइस, सब्सक्राइब करें रेसिपीज व्लॉग यूट्यूब चैनल और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पफ पेस्ट्री कुकर में या फिर माइक्रोवेव या ओवन में कैसे बनाएं। कुकर में भी हम इसे बना सकते हैं, माइक्रोवेव ओवन में भी ये बहुत ही बढ़िया बनती है। तो आप सबके पास में ये माइक्रोवेव या ओवन नहीं होता है तो कुकर में भी आप बना सकते हैं। बहुत ईजी तरीका है, बहुत बढ़िया बनती है। और एक एक लेयर खुल के आई है, इक्यासी लेयर लेकर के हम इसको तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने लिया है मैदा 200 ग्राम, और थोड़ा 200 ग्राम मैदा लेंगे हम और उसके अंदर थोड़ा चुटकी भर नमक डाल देंगे। थोड़ा सा मोयन के लिए हम बटर डाल देंगे या फिर डालडा डाल सकते हैं आप, या ऑयल डाल सकते हैं, जो भी आपके पास में वो आप डाल सकते हैं। उसके बाद लगभग 100 एम एल पानी से इसका डो तैयार कर लेंगे। तो ये इसका मेजरमेंट है, 200 ग्राम मैदा है, 100 एम एल पानी है और लगभग 50 ग्राम इसकी स्टफिंग होगी बटर की, और थोड़ा सा मैंने इसके अंदर मोयन डाल दिया है। तो मोयन डाल करके इसको इस तरह से तैयार कर लें। अब ये डो बिल्कुल से तैयार है, तो इसको थोड़ा सा ऐसे मसल करके चिकना करके फिर हम इसको रख देंगे रेस्ट पे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए। 10-15 मिनट रेस्ट हो जाने के बाद हम इसे फिर से निकालेंगे, इसकी एक लोई तैयार कर लेंगे और अब हम इसको किचन के प्लेटफॉर्म पे बेलेंगे। तो इस तरह से आप एक लोई तैयार कर लें और किचन के प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा मैदा डस्टिंग करें और इसको थोड़ा बेल लें। तो इस तरह से जैसे हम रोटी बेलते हैं ना, सेम वैसे ही इसको बेल लेना है। थोड़ा लंबा लंबा बेलेंगे तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा हमारी स्टफिंग फैलाने के लिए। तो इसकी तह कैसे लगाते हैं, कितनी तह होती है, किस तरह से तह लगाई जाती है, वो आप ज़रूर ध्यान में रखें। तो आपकी तो यहाँ पे आप बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, डालडा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, तो जो भी आपके पास में, या एक जो मा, माजरीन आता है उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से लगा करके सीट को इस तरह से तीन फोल्ड में फोल्ड करेंगे। उसके बाद इसकी फिर से एक फोल्ड और कर देंगे। पहले सीट को तैयार कर लें, उसके बाद स्टफिंग में और लगा दें बटर। उसके बाद में इस तरह से तीन फोल्ड करें। उसके बाद फिर ये देखिए ये तीन फोल्ड हो गई, अब ये छः फोल्ड हो गई और इसके बाद अब ये हो जाएगी तीन फोल्ड और करेंगे तो ये टोटल नौ फोल्ड हो जाएगी। तो इसको मैंने नौ फोल्ड में फोल्ड कर दिया है। अब मैं इसको दस मिनट के लिए रेस्ट भी छोड़ देती हूँ। दस मिनट के बाद हम इसको फिर से बेलेंगे। तो इस तरह से आपको फोल्ड करके 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। इससे क्या होता है, जो अंदर में स्टफिंग होती है बटर की, वो अच्छे से सेट हो जाती है, थोड़ी सी टाइट हो जाती है और फिर बेलने में आसानी हो जाती है। तो हमारी सीट बिल्कुल भी फटनी नहीं चाहिए, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। तो 10 मिनट के बाद हम इसे निकालेंगे। 10 मिनट तक हम इसको रख देते हैं। मैंने इसको बटर पेपर में लपेट करके और रख दिया है। 10 मिनट के बाद फिर से निकाला, फिर से प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा मैदे की डस्टिंग की है और फिर से इसको बेल लेते हैं। तो थोड़ा सा बेलने के बाद हम इसकी फिर से तीन फोल्ड करेंगे। तो आपको तीन तय करेंगे तो ये हो गई, देखिए नौ तीन सत्ताईस और नौ फोल्ड थी, तीन फोल्ड और करने पे ये हो गया सत्ताईस फोल्ड। अब इसको दस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ा, उसके बाद में फिर से निकाल लिया और फिर से इसकी हम तीन फोल्ड करेंगे। तो सत्ताईस की तीन फोल्ड हो गई तो सत्ताईस दूनी चौपन, सत्ताईस तीन इक्यासी, इक्यासी फोल्ड में मैंने इसको फोल्ड किया। तो टोटल इसके इक्यासी फोल्ड हमें करनी है। अब देख सकते हैं आप, बस सिंपल सी फोल्ड है, तीन फोल्ड हम फिर से इसकी कर लेते हैं। तो थोड़ा सा लंबा बेला, फिर तीन फोल्ड कर दी, सत्ताईस फोल्ड थी, अब इक्यासी फोल्ड हो गई है। अब हम इसको रख देते हैं और जब तक ये हमारी सेट होती है तब तक हम स्टफिंग के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो पेस्ट्री के अंदर जो हम मसाला स्टफिंग करेंगे उसके लिए मैंने थोड़ा सा पैन में तेल डाला है, थोड़ा सा जीरा तड़काने के बाद आप इसके अंदर थोड़ा सा प्याज भून लीजिए। इसके अंदर आप जो भी आपको पसंद आए ना वो मसाला तैयार कर सकते हैं। मसाला घर पे बनाना कोई भी हार्ड नहीं है। इसके अंदर आप लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार डाल करके और फिर आलू डाल करके, मटर डाल करके अच्छे से आलू को मैश कर लें, फिर इसको अच्छे से पका लें। एक से दो मिनट आपको पकाना है। तो मैंने ये दो पीस आलू बॉईल किए हुए थे, मटर भी मैंने बॉईल की हुई ली है। तो सभी को अच्छे से मिक्स करके मसाला तैयार कर लिया है। अब इसको हम निकालेंगे सीट को और सीट को फिर से हम बेलना शुरू करेंगे। तो स्क्वायर में है तो इसको इसी तरह से थोड़ा सा लंबा फैला लेते हैं। अब आधा इंच की चौड़ाई से मैंने इसको रखा और फिर तीन फोल्ड कर दिया है। अब ये देखिए खूब सारी लेयर्स इसके अंदर आ चुकी है। ये है हमारी लास्ट की प्रिपरेशन। तो अब हम इसे निकाल करके और टोटल इसको बेल लेंगे, सीधा बेल करके फिर हम puff पेस्ट्री बनाएंगे। तो ये देखिए अब हमें इसको बराबर में बेलना है, एकदम से बराबर की चौड़ाई में, बस आधा इंच की मोटाई से रख लेना है और बाकी का हमें इसको बेल करके सीट को तैयार कर लेना है। सीट हमारी बिल्कुल से रेडी है। तो नाइफ की सहायता से या फिर कटर की सहायता से आप इसकी कटिंग कर लें। तो मैं पहले थोड़े से कॉर्नर्स को कट कर देती हूँ ताकि हमारे पीस जो है ना बिल्कुल बराबर में कटिंग हो। तो मैंने साइड कॉर्नर सारे काट करके अलग कर दिए हैं। अब मैं इस तरह से इसकी पहले एक बीच में कट लगाऊंगी, फिर मुझे इतना इस तरह से चाहिए तो इस तरह से फोल्ड करके इसका मैं मेजरमेंट ले लेती हूँ और इसके बाद बराबर में इसकी पीसेज को कट कर लेते हैं। ये देखिए लगभग बराबर बराबर सारे पीस हमारे कट हो चुके हैं। तो छः puff पेस्ट्री तैयार हो जाएगी। एक पेस्ट्री को हम लेंगे इस तरह से थोड़ा सा हल्का सा बेल करके बराबर करेंगे, बीच में मसाला स्टफिंग करेंगे और फिर साइड कॉर्नर्स पे पानी लगा करके इसको हम हल्का हल्का सील कर देंगे। देखिए इस तरह से आपको हल्का हल्का दबा करके और इसको सील कर देना है। इस तरह से तीन इसके अंदर हम बेक कर सकते हैं।
तो तीन puff पेस्ट्री को मैंने एक प्लेट के अंदर लगा दिया है और दूसरी तरफ माइक्रोवेव या ओवन जो है ना वो प्री हीट हो चुका है, तो उसके अंदर हम रखेंगे। उससे पहले हम कुकर वाली भी सारी पीस तैयार कर लेते हैं। तो एक को हम कुकर में तैयार करेंगे। कुकर में कैसे बेक होते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगी और माइक्रोवेव या ओवन में कैसे बेक होते हैं वो भी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इसको थोड़ा सा ऊपर से पानी लगा देना है। पानी इसलिए लगाते हैं कि ऊपर में जो मैदा होता है ना वो अच्छे से बेक हो जाता है। अब माइक्रोवेव को मैंने 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे पहले कन्वेंशन मोड पे प्री हीट कर लिया और प्री हीट होने के बाद में मैं अपनी ट्रे को इसके अंदर रखूँगी बेक करने के लिए। टाइमर पे मैं 20 मिनट का टाइम सेट कर देती हूँ। तो ये 10 मिनट के दो बार बटन मैंने दबा दिए हैं, 20 मिनट के लिए मैं इन्हें बेक कर लेती हूँ। तो चलते हैं, ये बेक हो रहे हैं तब तक हम कुकर वाले भी बेक कर लेते हैं। तो ये कुकर को लिया है मैंने, कुकर को मैं प्री हीट होने के लिए रख देती हूँ और दूसरी तरफ इडली स्टैंड वाली ट्रे होती है ना, उस पर मैंने फॉइल पेपर लगा दिया है। अब इस पर तो दो ही पीस तैयार होंगे क्योंकि ये थोड़ी छोटी ट्रे है, तो हम दो पीस को इसके ऊपर रखेंगे। बस इसको आपको कवर करना है फॉइल पेपर से ताकि जो हमारी puff पेस्ट्री है अच्छे से इस पर हम रख सकें। तो दो पीस मैं इसके ऊपर रख देती हूँ और इसे भी मैं रख देती हूँ कुकर के अंदर। 10-20 मिनट तक पकाऊंगी मैं इसे भी। तो कुकर हमारा प्रीहीट हो चुका है, ट्रे को इसके अंदर रख देते हैं और 10 मिनट तक पकने देते हैं।
10 मिनट हो गए हैं और हम इन्हें एक बार चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन हुए हैं। तो अब मैं क्या करूँगी कि ये जो, क्योंकि इसकी जो साइड कॉर्नर्स बाहर है ना ट्रे से, तो वो जल जाती है, तो इसको खड़ा कर देंगे, इसको सीधा कर देंगे। तो किसी भी नाइफ़ की हेल्प से आप इसको इस तरह से खड़ा कर दें। अब ये बहुत ही अच्छे से बेक होंगे और एकदम से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे। तो आप देख सकते हो 20 मिनट के बाद कितने अच्छे puff पेस्ट्री बन करके रेडी हुए हैं। तो दोस्तों अभी ये गर्म है, थोड़े से ठंडे हो जाए फिर मैं आपको इन्हें बाहर निकाल करके भी दिखाऊंगी। देखिए देखिए कितने अच्छे बने हैं, मतलब माइक्रोवेव से भी ज़्यादा अच्छे बने थे हमारे कुकर वाले, सच बताऊं तो। और मैंने इनको बिल्कुल लो फ्लेम पे 20 मिनट तक पकाया था। अगर 20 मिनट में नहीं पकते हैं तो भी आप उसको 2 से 3 मिनट तक और पका सकते हैं और एकदम से क्रिस्पी बने हैं। आप देख सकते हो मैंने आपको तोड़ के भी दिखा था, बिल्कुल क्रिस्पी बने हैं। तो इस तरह से आप भी अपने घर पे बनाएंगे। चलिए माइक्रोवेव या ओवन को चेक कर लेते हैं कि उसके अंदर जो हमने पकाए थे वो कैसे कुक हुए हैं। 20 मिनट पूरा होने में लगभग 20 से 25 सेकेंड और रहे हैं और 20 से 25 सेकेंड के अंदर हम इसको खोल लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे, वाह वेरी नाइस, ब्यूटीफुल, एकदम से परफेक्ट बने हैं। कलर कितना प्यारा आया है आप देख सकते हो, और एकदम से इसकी लेयर लेयर खुली हुई है।
तब देखिए अभी ये गर्म है बहुत ही ज़्यादा, थोड़े से ठंडे हो जाए फिर मैं आपको दिखाऊंगी। तो देखिए अब ये ठंडे हो चुके हैं और आप इनकी लेयर देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं। तो दोस्तों कैसे लगी आज की हमारी वीडियो? मैंने आपको माइक्रोवेव या ओवन में बेक करने का तरीका भी बताया और आप चाहे तो कुकर में भी बना सकते हैं, बिल्कुल आसान है। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। Thank you.